ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS NEWS में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ में है सूर्यभान सिंह जी। सुल्तानपुर जिले से भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, जिनसे हम बात करेंगे कि आजकल गांव में क्या है, किस चीज़ की ज़रूरत है और कभी इन्होंने भी गांव को सुदृढ़ बनाने का सपना देखा होगा और आज एक जनप्रतिनिधि की हैसियत से अपने गांव, अपने क्षेत्र के विकास के लिए ये प्रयास कर रहे हैं और क्या विधानसभा में अपने क्षेत्र के विकास के साथ साथ उत्तर प्रदेश के विकास की भी क्या-क्या बातें वहां हुई, इस संबंध में जानेंगे विधायक सूर्यभान सिंह जी से। आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
देखिए, इस समय प्रदेश और केंद्र दोनों सरकारें मिलकर के बहुत अच्छा काम कर रही हैं। केंद्र और प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। केंद्र की योजनाएं बहुत अधिक और अच्छी मात्रा में सब किसानों के पास तक पहुंच रही हैं। प्रदेश की जो योजना है वो भी किसानों तक जा रही हैं। गांव-गांव, घर-घर इसका लाभ मिल रहा है। उज्जवला योजना एक केंद्र ने चलाई, कितनी अच्छी योजना है, इसमें जाति पाति का कोई विषय नहीं रह गया। घर घर में हर अमीर और गरीब को सबको सिलेंडर मिल रहा है। लोग कितने खुशहाल हैं जिसकी कोई सेवा नहीं है। सुलभ शौचालय कॉम्प्लेक्स मुक्त जो है गांव को बनाया जा रहा है। इतनी अधिक मात्रा में गांव-गांव में घर घर में बन रहे हैं जिसकी कोई सीमा नहीं है। आज तक 50 साल की सरकारों ने कभी इन सब छोटे विषय पर ध्यान नहीं दिया। सारा बिचौलिया आपका बंद हो गया। गैस सिलेंडर जो आपको लाइन लगानी पड़ती थी, घर घर दौड़ना पड़ता था, पाँच सौ रुपये आप किराया दे करके शहर से ले आते थे गांव देहात, <clears throat> आपको एक पैसा नहीं लग रहा है। आपके गांव में एजेंसी खुल गई, घर घर सिलेंडर आपका घूम रहा है। राशन कार्ड में जो पहले की अनियमितता सरकारों ने की दस साल में एकदम चौपट कर दिया था, जो उसमें जो गरीब किसान थे, जो गरीब काश्तकार थे, जो पात्रता में थे, उनको न दे करके ऐसे लोगों को दे दिया कि केवल पार्टी के कार्यकर्ताओं को उन लोगों ने दिया। भारतीय जनता पार्टी ने पारदर्शिता बरती और जो पात्रता में व्यक्ति थे उनको चयन करके राशन कार्ड दिला करके देहातों में चावल दाल गेहूं उनको उपलब्ध कराया जा रहा है। बिचौलिया आपका सब बंद हो गया। पहले किसान मरता था, पैसा चेक बिल वाउचर बनता था, आधा हो जाता था। अब वो किसान के खाते में डायरेक्ट चला जा रहा, सारा बिचौलिया बंद हो गया। एक पैसा कोई लेने देने नहीं जा रहा। किसान के फसल बीमा किसी में दुर्घटनाग्रस्त होते हैं, उनका पैसा उनके खाते में चला जा रहा है। इस तरह आपका खाद पानी बीज जो ब्लॉकों पर आपको मिलता था वो सब सब्सिडी दूसरे लोग ले लेते थे, लेकिन अब जो क्या है, अगर आप बीज खरीदेंगे, खाद खरीदेंगे तो सब सब्सिडी आपके खाते में जा रही है। बिचौलिया टोटल बंद हो गया, ब्लॉक से लेकर के जिला तहसील और यहाँ हेड ऑफिस तक एक पैसे का कोई बिचौलिया का काम नहीं रह गया, सब बिचौलिया बंद कर दिया गया। इस तरह तभी देखिए कितना बड़ा तहसीलों में, ब्लॉकों में कंबल वितरण का कार्यक्रम चला। <clears throat> पहले लोग वितरण का काम करते नहीं थे, हम लोग स्वयं ब्लॉकों पर जा जा करके तहसील के माध्यम से, ब्लॉक के माध्यम से गांव को जागरूक कर करके जो पात्रता में व्यक्ति थे उनको कंबल का वितरण देहात और गरीब किसान तक हम लोगों ने पहुंचाया। सब किसानों को कंबल मिला। ब्लॉकों पर जो है खाद पानी बीज का किट बंट रहा है। हर ब्लॉक पर शिविर लगाए जा रहे हैं। मैंने अपने यहाँ जितने ब्लॉक थे तीनों चारों पर शिविर लगाया। शिविर के माध्यम से खाद पानी बीज उनको जो है बांटा, वितरित किया। जो पात्रता के लोग जो समाज कल्याण विभाग से जिनको चेक मिलना चाहिए, बेवा वृद्धा विकलांग पेंशन बनवा बनवा करके सबका चेकों का मैं स्वयं जा करके ब्लॉकों पर मैंने वितरण किया। विकलांग के अभी मैंने ट्राई साइकिल बांटी। जितने विकलांग लोग आए थे जो पात्रता में थे, जिनका चयन हुआ था, जिनका चयन ना भी हुआ था, अगर वो विकलांग थे तो उनको भी साइकिल दिया गया और जो विकलांग थे उनको तो दिया ही गया। विकलांगों में कोई कैटेगरी नहीं, जितने विकलांग थे सबको साइकिल का वितरण हुआ। सबको माला पहना करके उनको एक एक पाव लड्डू दे करके खिला पिला करके साइकिल पर हम लोगों ने स्वयं माला पहनाया और उनको भेज दिया। इस तरह बहुत से काम हो रहे हैं। आप समझिए कि भारतीय जनता पार्टी केंद्र प्रदेश में मिल करके गांव गरीब किसानों तक के इतना काम हो रहा है जिससे सारी बिचौलिया बंद हो गया, सारा काम बंद हो गया। खेती होती है, आप देखिए पहले के अब में कितना अंतर आ रहा है। अभी एक एग्रीकल्चर का प्रोजेक्ट चला हुआ है <clears throat> जैविक खेती, उसमें तमाम किट में अभी दुबेपुर ब्लॉक में बैठ करके मैंने किट बांटा, खाद बनाने का उसमें डब्बे दिए गए, दवा का छिड़काव का डब्बा दिया गया। इस तरह उनको जागरूक किया जा रहा है। ब्लॉकों पर जो कार्यक्रम चल रहे हैं ये कभी चलाए नहीं गए। पहले क्या था, एक एक ब्लॉक में, एक एक ब्लॉक में एक न्याय पंचायत में इतने सेक्रेटरी थे, सेक्रेटरी की संख्या इतनी कम थी, एक एक लोग अट्ठारह अट्ठारह गाँव को चार्ज लिए थे। अब सेक्रेटरी है ही नहीं, अब बीडीओ है ही नहीं, दो दो ब्लॉक का चार्ज लिया है, डॉक्टर है ही नहीं। ये प्रदेश कैसे चल रहा था? समाजवादी पार्टी ने दस साल किस तरह चलाया, ये हमारी आज तक समझ में नहीं आया। जब किसी ब्लॉक में अधिकारी नहीं, कहीं डॉक्टर नहीं, कहीं कंपाउंडर नहीं, अध्यापकों की बहुत बड़ी कमी है, किसी को भर्ती नहीं किए और सब रिक्त खाली पड़ा हुआ है। यह सरकार सबका जो है समायोजन करने जा रही है, सब जगह वारंट निकाल रही है, सबकी भर्ती करने जा रही है। सारा स्थान जो है जो रिक्त पड़े हैं उनको ब्लॉक सब फुल किया जाएगा। अब हर न्याय पंचायत में दो दो विद्यालय लिए गए हैं। प्राइमरी पाठशाला में उत्तर प्रदेश की सरकार ने दो दो विद्यालय लिया है, जिसमें जो है इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई होगी। बच्चों की संख्या बहुत कम रह गई, सारे बच्चे दूसरे के दूर दराज के बड़े विद्यालयों में जिसमें इंग्लिश मीडियम चले जा रहे हैं। लेकिन हमारी सरकार ने क्या किया, एक एक विद्यालय हर कार्यकर्ता हर विधायक ने गोद ले लिया। इस तरह कितने विद्यालय गोद लिए गए जिनकी जो सुधर गए। और उसके अलावा हर न्याय पंचायत में दो दो गांव लिया गया जिसमें इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई होने जा रही। इस तरह विद्यालयों की हालात भी एकदम सुधरती नजर आ रही। नकलची जितने थे सेंटर जो गड़बड़ थे वो कैंसिल कर दिया गया और जो अच्छे सेंटर थे उनको सेंटर कर दिया गया। कितने नकलची सब भाग गए, गायब हो गए, वो इम्तहान ही देने नहीं गए। इस पर नकल पे बहुत बड़ा प्रतिबंध लगा और ये सब सरकार की ही then है। तो उत्तर प्रदेश और केंद्र की सरकार दोनों मिल करके बहुत अधिक काम कर रही हैं। दवाओं का भी एक डेढ़ करोड़ रुपया तो मैंने खुद दवा के लिए दिलाया। एक एक गरीब किसान, काश्तकार जो मरीज हैं, जो रोगी हैं, जिनका मेडिकल कॉलेज पीजीआई में ऑपरेशन होना है, उनको मुख्यमंत्री के यहाँ देने से दो दो चार चार लाख के एस्टीमेट पर लाख लाख पचास पचास हजार रुपया लेकर के उनको दिया जा रहा, अनुदान दिया जा रहा है। आप समझिए कि उनकी गरीबी दूर हो जा रही, वो बेचारे अस्पताल में मर जाते, उनका ऑपरेशन ना हो पाता और सब ठीक हो करके सब आशीर्वाद लेकर के चले जा रहे हैं। इस तरह काम की कोई सीमा है नहीं। सड़कों का जो काम चल रहा है आप देख रहे हैं, प्रधानमंत्री रोजगार की जो सड़कें हैं, ये माननीय अटल बिहारी वाजपेयी की योजना है। टू लेयर सड़क, फोर लेयर सड़क, सिक्स लेयर सड़क, इतनी सड़कों की जाल बिछ जा रही है जिसकी कोई सीमा है नहीं। जगह जगह सड़कें बनती चली जा रही हैं। पहले कुछ था ही नहीं। आज़ादी से पचास साल हो गया, कभी किसी ने इस पर विचार ही नहीं किया कि सड़क गांव को प्रधानमंत्री रोजगार से जोड़ा जाए। ये तो माननीय अटल बिहारी वाजपेयी ने ग्राम सभा को प्रधानमंत्री सड़क के नाम से उसको जोड़ने का काम किया और सारी ग्राम सभाएं सब प्रधानमंत्री रोजगार से सड़क जो है मेन रोड तक सब जुड़ गई और कितनी सड़कें बन रही जिसकी कोई सीमा ही नहीं। तो इस तरह समाज में, क्षेत्र में, किसानों में, गरीबों में हर जगह जागरूकता आ गई और सभी सब जागरूक हो गए, सजग हो गए। यही कारण है कि इन लोगों ने देखिए केंद्र की सरकार की उपलब्धियों को देख करके इन्होंने जो है प्रदेश की सरकार बनाई और दोनों मिल करके एक साथ इतना काम करें। देखिए स्वच्छता का आपका चला, स्वच्छता पे गांव-गांव में जो पहले जो गरीब किसान काश्तकार जो झाड़ू नहीं लगाते थे, बड़े लोगों को देख करके वो भी अपना झाड़ू लगाने लगे। वो सब सफाई अभियान में अब कोई भी कूड़ा फाड़ता है और डस्टबिन में डाल दे रहा है। इस पे स्वच्छता पर इतना बड़ा अभियान चला, इतना पूरे देश में कार्यक्रम चले जिसकी कोई सीमा है नहीं। इस तरह जो है दोनों प्रदेश और केंद्र की सरकार को जनता और गरीबों किसानों का जो सहयोग मिल रहा है, भारतीय जनता पार्टी को अगर यही सहयोग बराबर मिलता रहेगा, ये पार्टी दिन प्रतिदिन उन्नत करती रहेगी और साथ ही साथ हमारा गरीब से लेकर के अमीर तक सारे किसान काश्तकार सब इसी तरह का लाभ इसका लेते रहेंगे। किसी प्रकार की बिचौलिया नहीं होगी, सारा बिचौलिया सब बंद हो जाएगा। देखिए सबसे बड़ी पार्टी पहले भारतीय जनता पार्टी के अलावा पहले कांग्रेस थी। पूरे देश में सबसे अधिक संख्या किसी की थी तो कांग्रेस की थी। विधायकों की सबसे अधिक संख्या कांग्रेस की थी, सांसदों की सबसे अधिक संख्या कांग्रेस थी। लेकिन आज ये परिस्थिति है, काम को देख करके, कार्यों का मूल्यांकन करके अब आज सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी है। सबसे अधिक पूरे देश में अगर विधायक हैं तो भारतीय जनता पार्टी के हैं, केंद्र में सबसे अधिक सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के हैं। यही हमारा आज का कार्यक्रम का था।
जी विधायक जी, ऐसा है, कल्याण सिंह जी जिस समय मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश के, बानवे तिरानवे एक तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, उसमें था कि गांव को गणराज्य का दर्जा दिया जाएगा, तो उसे लेकर भी मौजूदा सरकार कोई प्रतिक्रिया दे रही है?
देखिए, गांव को जो उन्होंने जो दिया रहा उसी हिसाब से हमारी सरकार तो वो भी थी, आवाज़ भी हमारी ही सरकार है, काम उसी पैटर्न पे हो रहा है, नाम कुछ भी रहा हो परंतु काम वही चल रहा है जो कल्याण सिंह चाहते थे, वही हमारे जो है महाराज जी चाह रहे हैं, प्रदेश के मुख्यमंत्री चाह रहे हैं, केंद्र चाह रही। सारा गांव, सारा काम सब किसानों का उस गांव में ही जा ही रहा है कि देखिए, गेहूं का पहले खरीद का फरोख्त कभी नहीं होता रहा, गुजरात वगैरह में बहुत गेहूं खरीदा जाता रहा, लेकिन आज़ादी से 50 साल हो गए जितना गेहूं का खरीद उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी ने कराई, इतना कभी किसी शासन में हुआ ही नहीं। धान की खरीद पहले होता ही नहीं रहा, अब जितना धान का खरीद पहले की सरकार कराते रहे उतना तो हमारे यहाँ कहीं धान का खरीद का पूरा हो गया, अब उससे एक्स्ट्रा जा रहा है। पहले होता क्या था, हम सारा का सारा चावल और गेहूं पंजाब और हरियाणा से आता रहा, लेकिन अब क्या है, उत्तर प्रदेश में अपने खाने भर का इतना अनाज है कि जो केंद्र, जो आपका हरियाणा और पंजाब से रैक आती थी, अब बहुत कम हो गया। सारे गोदाम गले से सब भर गए, अपना ही अनाज हम अपना ले जा रहे हैं। अनाज का बिचौलिया बंद हो गया, जो बिचौलिया के माध्यम से गेहूं चावल बाहर जाता रहा वो सब बंद हो गया। किसानों को उनकी फसल के उपज का अच्छा खासा पैसा मिलने लगा और सब सरकार को दे दे रहे हैं। सारे गोदाम सब गेहूं सब चावल से सब भर जा रहे हैं। अब किसी प्रकार की अन्न और खाद्यान्न की कोई कमी नहीं रह जा रही।
इस समय स्वच्छता अभियान भी चल रहा है और प्रधानमंत्री आवास योजना भी चल रही है। इसमें जो निर्माण कार्य होता है उसके लिए रेता और बालू की जरूरत पड़ती है। हम लोग कुछ गांवों में गए तो वहाँ पे एक समस्या ये आई कि सरकार ने ये योजनाएं चला के तो बहुत अच्छा किया, गरीब को आवास और शौचालय जैसी चीज़ मिल रही है, एक छत मिल रही है आदमी को, लेकिन उसके लिए जब बालू और रेता लेने जाते हैं तो उसमें खनन वाला मामला जब सामने आता है और पुलिस रोक लेती है, उस संबंध में सरकार क्या ऐसे विकास कार्यों के लिए पट्टे आवंटित करने का सोच रही है या कोई और स्थायी व्यवस्था?
देखिए, सरकार जो है इस आपके मोरंग और बालू के लिए एक खनन की नीति निर्धारित की गई। उस नीति निर्धारण के तहत से बड़े बड़े जनपदों में जहां से मोरंग की खदान होती है उनको पट्टे दे दिए गए और पट्टे देने के बाद से वहां खनन जो है प्रारंभ हो गया। अब वो गांव में हर जगह मोरंग भी आ रही है, बालू भी जा रहा है। अब कार्य में कहीं देखिए आपका कोई कार्य कहीं रुका नहीं पड़ा है, काम सब चल रहा है, लेकिन जो थोड़ा सा टिसिल है, पहले की सरकारों ने इतना बेच दिया, इतना खुदान कर डाला, सरकार के को पैसा मिला भी नहीं और सबका सब उन्होंने नीलाम कर दिया, जिसकी वजह से दिक्कत आई, वरना आज तक कोई दिक्कत नहीं थी। खदान जो नीलाम, कई खदान नीलाम किए गए, आपका इलाहाबाद हुआ, कई जगह हुआ, अयोध्या हुआ, बालू और खदान के पट्टे दे दिए गए। अब आना सब प्रारंभ हो गया। अब किनको किसी प्रकार की आवास बनाने में अब मोरंग और बालू कोई कमी नहीं रह जाएगी।
विधायक जी, गांव की राजनीति जो शुरू होती है वो ज़्यादातर प्रधान से शुरू होती है। आ और संविधान में एक ये, ये चीज़ थी कि अगर कोई किसी जनप्रतिनिधि की शिकायत करेगा तो वो एक शपथ पत्र पर शिकायत करेगा, लेकिन एक रुपए के कागज पे भी जनप्रतिनिधियों की शिकायत हो रही है।
देखिए, शिकायत किसी की जहाँ है वहाँ तो हो ही रही है, परंतु देहात के जो लोग हैं, जो प्रधानी लड़ते हैं, एक गांव में चार लोग प्रधान लड़ते हैं, एक जीतता है, तीन हारता है, वो एक दूसरे की भलाई बुराई करता रहता है। लेकिन हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार से किसी से लेना देना नहीं, ये तो सबका विकास, सबका साथ, सबका हाथ लेकर के चल रहा है। इसमें जो प्रधान है उनके साथ भी वही व्यवहार, जो नहीं प्रधान उनके साथ भी वही व्यवहार, सौतेला व्यवहार इसमें हो ही नहीं रहा है। इसलिए किसी प्रकार की कोई दिक्कत कहीं नहीं।
नहीं, अगर मान लीजिए शिकायत झूठी पाई जाती है तो क्या ये सरकार झूठी शिकायत करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई के लिए कोई रणनीति बना रही है?
देखिए, अगर शिकायत झूठी है तो जिसने झूठी शिकायत किया उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है और जो करवा रहा उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है, उसमें किसी को बख्शा नहीं जा रहा है। परंतु झूठी शिकायतों पर कोई काम नहीं हो रहा है, जो सही शिकायत है उसको अमल में लाया जा रहा है। इस वजह से कहीं किसी प्रकार की दोनों में विरोधाभास नहीं है और कोई दिक्कत नहीं। जो जहां शिकायत कर रहा है उसकी हर शिकायत का निस्तारण करने के लिए तहसील दिवस पर तहसील दिवस का दिन रखा गया। सारे अधिकारी वहां बैठ रहे हैं, जिसकी जो एप्लीकेशन आ रही है अब सुबह से शाम तक उसका निस्तारण किया जा रहा है। ऐसी व्यवस्था कर दी गई है कि एक दिन तहसील दिवस के दिन सारे अधिकारी बैठते हैं और जनता जनार्दन किसानों तक का सारा निस्तारण उसी दिन कर दे रहे हैं। इसलिए किसी प्रकार की उनको दिक्कत नहीं।
विधायक जी, आपकी तरफ से ग्रामीण जनता के लिए कोई संदेश?
ग्रामीण जनता के लिए संदेश है, भाई हमारी जनता जनार्दन खुशहाल रहे, हम लोग सेवा करते रहेंगे, वो हमारी सरकार बनाते रहें, हम लोग उनकी सेवा करेंगे। सेवा में कहीं किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होगी। हम लोग तो जनता से जुड़े हुए लोग हैं, किसान भी हैं, काश्तकार भी हैं, सबसे मिलजुल करके चलने वाले हैं। लेकिन मैं देख रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की इस समय की सरकार में जितना खुशहाल है किसान, इतना आज तक कभी खुशहाल नहीं था। इतना आनंद आपके गांव में किसानों में किसी से जाके पूछिए तो बताएंगे पहले और अब में कितना अंतर आया, बहुत अंतर आ गया।
इस समय विधायक जी राजनीति आलू पे आके अटक गई, तो किसान का पूरा जो ध्यान है वो आलू की तरफ आया है या अन्य पार्टियों ने जबरदस्ती इसे आलू को राजनीति में लाया?
देखिए, आलू की कोई राजनीति कभी किसी को करनी नहीं चाहिए। कारण ये तो किसान है, काश्तकार है, कभी कोई पैदावार अधिक होती है और कभी कोई पैदावार कम होती है। और कम और अधिक पर अधिक हो जाए तो कहेंगे आलू बेकार जा रही है, और कम हो जाए तो कहेंगे आलू अट नहीं रही। तो दोनों में उनको विचार करना चाहिए। ऐसी परिस्थितियों में न आलू की कमी है और न कहीं आलू की बढ़ोतरी भी नहीं। आलू के मूल्य की कीमत भी बराबर उनको मिल रही है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत कहीं नहीं।
तो ये थे सुल्तानपुर से विधायक श्री सूर्यभान सिंह जी, जिन्होंने हमारे साथ बात की और अपनी बात बेबाकी के अंदाज में हमारे माध्यम से जनता तक पहुंचाने का प्रयास भी किया। हम कोशिश करेंगे कि विधायक जी आने वाले समय में भी गांव और देहात को लेकर विधानसभा में आवाज उठाएंगे और जनता की समस्या को जल्दी से जल्दी हल कराने के लिए प्रयास करते रहेंगे। अजय प्रताप सिंह, ABPS NEWS, Lucknow.